उत्तर प्रदेश में होने वाले नौ सीटों पर उपचुनाव को लेकर NDA के बीच तालमेल बनता नजर नहीं आ रहा। उपचुनाव में Nishad Party दो सीटों की मांग पर अड़ी हुई है। इसे लेकर मंगलवार 22 अक्टूबर की देर रात BJP मुख्यालय में पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा और संजय निषाद के बीच मुलाकात हुई, लेकिन पार्टी सूत्रों के हवाले से कहा गया है कि इस बैठक में BJP के राष्ट्रीय महासचिव सुनील बंसल भी मौजूद रहे। हालांकि यूपी उपचुनाव को लेकर करीब एक घंटे तक चली इस बड़ी बैठक के बाद भी कोई भी निष्कर्ष नहीं निकला है। यूपी उपचुनाव से पहले NDA में उभर कर आ रहे इस मामले की गंभीरता को देखते हुए BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा ने पूरे मसले को निस्तारित करने की जिम्मेदारी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव और उत्तर प्रदेश के पूर्व संगठन मंत्री सुनील बंसल को सौंपी है, जिसके तहत सुबह साढ़े दस बजे पार्टी मुख्यालय में एक बार फिर से संजय निषाद और सुनील बंसल के बीच बैठक होगी। इस बैठक में यूपी उपचुनाव से पहले NDA में छिड़ी इस खींचतान को खत्म करने की कोशिश की जाएगी। Nishad Party उत्तर प्रदेश में होने वाले नौ सीटों पर उपचुनाव में से दो सीटों की मांग कर रही है। उत्तर प्रदेश की कटेहरी और मझवा विधानसभा सीट पर Nishad Party अपना प्रत्याशी चाहती है। वहीं भारतीय जनता पार्टी की ओर से Nishad Party को मझवा सीट का ऑफर दिया गया है। हालांकि ये सीट भी एक शर्त के तहत दी जा रही है। वो शर्त है कि Nishad Party का प्रत्याशी BJP के ही चुनाव चिन्ह पर सियासी मैदान में उतरेगा। संजय निषाद इस शर्त को मानने को तैयार नहीं है। माना जा रहा है कि बुधवार 23 अक्टूबर को होने वाली इस बैठक में इसी मसले को खत्म करने के लिए BJP के ट्रबल शूटर सुनील बंसल को लगाया गया है, जो संजय निषाद के साथ बैठकर बीच का रास्ता निकालने की कोशिश करेंगे। लेकिन बड़ी खबर यह है कि जिस तरीके से जेपी नड्डा से मुलाकात के बाद भी संजय निषाद नहीं माने और संजय निषाद सीधे तौर पर दो सीटों की मांग कर रही हैं और कह रहे हैं कि वो भी अपनी ही पार्टी के सिंबल पर अपने प्रत्याशी उतारेंगे। ऐसे में NDA के बीच अब उठापटक की स्थिति बनी हुई है और संजय निषाद जिस तरीके से तेवर दिखा रहे हैं, माना जा रहा है कि वो कुछ बड़ा कदम उठाते हुए नजर आएंगे। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।